रिन घोटालों के शिकार पंजाब नाशनल बेंक P.N.B. कॉम ने लापता करजदारों का पता लगाने के लिए जासूसी एजेंसेयों के को अनुबंधित करने की प्रक्रिया शुरू की है बेंक ने इसके लिए ऐसी एजेंसेयों से आविदन आमंत्रित किये हैं अनुबंधित जासूसी एजेंसेयों का काम उन करजदारों, सहकरजदार, गारटी देने वालों उनके कानुनी वारिस का पता लगाना होगा जिनके बारे में कुछ जानकारी नहीं है और उन्होंने जो पता दिया वहां कोई नहीं रहता PNB देश का दूसरा सबसे बड़ा बेंक है उसका फ़सा करज दिसंबर 2017 में 57,519 करोड रुपे असकल करज का बारा, ग्यारा प्रतिशत पहुँच गया PNB की गांधिगीरी फ़से करज, NPA की वसूली को लेकर ऐसी खबर है कि PNB गांधिगीरी का भी रास्ता अपनाएगा इसके तहेत करज नहीं लोटाने वाले करजधारकों के नाम सार्वजने किये जाएंगे बेंक हर महीने 150 करोड रुपे तक फ़से करज की वसूली का प्रयास करेगा जोहरी, नीरव, मोदी और मेहल चोकसी की धोखा धड़ी से बेंक 13,000 करोड रुपे से अधिक के घोटाले का शिकार हुआ है बेंक ने कहा कि PNB ने जासूसी करने वाली एजेंसियों का पैनल बनाने को लेकर आज़ा आवेदन आमंत्रित किये इसका मकसद फसे कर्ज की वसूली में तेजी लाना है ये एजेंसियां क्षेतर में कर्ज वसूली के लिए काम कर रहे कर्मचारियों की सहायता करेंगी इसमें रूची रखने वाले पक्षों से 5 माई तक आवेदन और जरूरी दस्ता वेज देने को कहा गया है